कोरोना संकट के बीच रूसी वैक्सीन स्पूतनिक-वी की पहली खेप हैदराबाद पहुंची। इस वक्त की बड़ी खबर मिल रही है, रूस से एक विमान स्पूतनिक-वी टीके की पहली खेप लेकर हैदराबाद पहुंचा है। रूस की कंपनी का दावा है कि वैक्सीन कोरोना वायरस के खिलाफ इक्यानवे फीसदी से ज्यादा कारगर है। वैक्सीनेशन में तेजी लाने के मकसद से केंद्र सरकार ने हाल ही में भारत में स्पूतनिक-वी को इमरजेंसी इस्तेमाल की मंजूरी दी थी और अब यह जानकारी मिल रही है कि जो पहली खेप है स्पूतनिक-वी की वो भारत पहुंच चुकी है। स्पूतनिक-वी की डोज लेकर जो विमान है वो हैदराबाद पहुंचा। तो रूस की कंपनी का यह दावा है कि स्पूतनिक-वी कोरोना वायरस से लड़ने में, उसको मात देने में इक्यानवे फीसदी कारगर है। तो ये पहली खेप फिलहाल पहुंच चुकी है। रूसी वैक्सीन स्पूतनिक-वी की पहली खेप पहुंची है और ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, हैदराबाद पहुंचा विमान लेकर स्पूतनिक-वी की पहली खेप। और इस वक्त की एक और बड़ी खबर दिल्ली से खबर है कि दिल्ली में लॉकडाउन एक हफ्ते और बढ़ सकता है। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की तरफ से कल लॉकडाउन बढ़ाने का ऐलान हो सकता है। दिल्ली में अभी तीन मई सुबह पांच बजे तक लॉकडाउन लगा हुआ है, जिसमें सिर्फ जरूरी सेवाओं को ही छूट मिली है। लेकिन इस सब के बीच जो बड़ी जानकारी सूत्रों के हवाले से मिल रही है वो ये कि एक हफ्ते और बढ़ सकता है लॉकडाउन का ये समय, कल हो सकता है इसका ऐलान। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल कल आकर इस बात का खुद ऐलान कर सकते हैं। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने मीडिया को यह जानकारी दी कि उनके पास साढ़े चार लाख कोरोना वैक्सीन पहुंच चुकी है और परसों से यानी कि तीन मई से अठारह साल से ज्यादा उम्र के लोगों को टीका लगाने का अभियान भी शुरू कर दिया जाएगा। इससे पहले दिल्ली सरकार ने कोरोना वैक्सीन की कमी का हवाला देते हुए लोगों को लाइन में खड़े नहीं होने की बात कही थी और अब यह जानकारी उनकी तरफ से मीडिया को दी गई कि अठारह साल से ऊपर के उम्र वालों को तीसरे चरण के तहत जो वैक्सीनेशन होना है उसकी शुरुआत तीन मई से होने जा रही है, क्योंकि वैक्सीन की तकरीबन चार लाख डोज पहुंच चुकी है।
आज से एक तरह से सिंबॉलिक है, आज ये एक ही सेंटर पे शुरू हुआ है 18 से 44 साल के लोगों के लिए। आ, हमारे पास ऑलरेडी साढ़े चार लाख वैक्सीन्स आ गई हैं और उनको अब सारे डिस्ट्रिक्ट्स में डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। परसों सुबह से अब बड़े स्केल के ऊपर वैक्सीनेशन दिल्ली में शुरू हो जाएगा। और मेरी सब लोगों से रिक्वेस्ट है, अभी वॉक इन नहीं है तो सेंटर्स के ऊपर लोग लाइनें ना लगाएं कि भाई मेरी पहले लाइन, सबको अपॉइंटमेंट मिलेंगे, आप अपॉइंटमेंट ले लें, अपना ऑनलाइन अपॉइंटमेंट लें और जो अपॉइंटमेंट आपको मिले उसी के हिसाब से सब लोग आएँ।
आज से पूरे देश में अठारह साल से ज्यादा उम्र के लोगों को कोरोना की वैक्सीन लगाई जा रही है। टीका लगवाने के लिए वैक्सीन सेंटर पर लोगों की लंबी लंबी लाइन दिखाई दी। पांच तस्वीरें अब आपके सामने। दिल्ली, जम्मू, लखनऊ और मुंबई समेत कई शहरों में अठारह साल से ऊपर के लोगों को कोरोना वैक्सीन लगाई जा रही है ताकि किसी भी सूरत में कोरोना को हराया जा सके और लोगों की जान बचाई जा सके।
तो तीसरे चरण के तहत जो 18 साल से ऊपर की उम्र वाले लोग हैं उनको टीकाकरण का अभियान शुरू हो चुका है। कई जगहों पर लखनऊ में इसकी शुरुआत हो गई है और जम्मू में भी वैक्सीनेशन के लिए लोगों की लंबी लंबी कतारें दिखाई दी। तो वहीं दिल्ली में भी सिंबॉलिक तरीके से इसको शुरू कर दिया गया है, जैसे कि जानकारी दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने दी। उन्होंने कहा कि सिंबॉलिक तरीके से हम तीसरे चरण की आज से शुरुआत कर रहे हैं, लेकिन आ, पूरी तरीके से जो प्रक्रिया का पालन है 3 मई से शुरू कर दिया जाएगा, यानी तीसरे चरण के तहत 18 साल से ऊपर के लोगों को वैक्सीनेशन।